Hello student, welcome to online classes in RAMRAJI INTER COLLEGE, Narayanpur, Pritampur, Hirapur, Ambedkar Nagar. I am Premchand Yadav. Today I am going to discuss class 12th math. The topic is integration. आज इसमें हम पढ़ेंगे Miscellaneous Exercise का कुछ क्वेश्चन, ठीक है। चलिए देखते हैं Question no. 34। यहाँ देखिए Question no. 34 में आपका है कि सिद्ध कीजिए कि Integration of 1 2 3 और d x upon x square into x plus one equal to two upon three plus log two upon three, ठीक है। चलिए देखते हैं हम इसको कैसे <clears throat> प्रूव करते हैं। इस क्वेश्चन को हम पार्शियल फ्रैक्शन से करेंगे। तो यहाँ देखिए लेफ्ट हैंड साइड हम लेके चल रहे हैं, तो यहाँ देखिए one upon x square into x plus one equal to हम लिख सकते हैं a upon x plus a upon x square plus a upon x plus one. अब देखिए हम क्यों ए बी और सी के टर्म में लिखा हमने, क्योंकि इसको गुणा करेंगे तो एक्स की पावर कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। एक्स पावर थ्री का मतलब तीन वैल्यू मिलेंगे, तो हमने थ्री कांस्टेंट लिया ए बी और सी इस टर्म में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ देखिए x square into x plus one, one upon हो जाएगा। यहाँ देखिए ए और यहाँ यह इसका एलसीएम लेंगे तो x square upon x plus one, और चूंकि यहाँ पर यक्स है केवल तो एक यक्स कैंसिल होकर बचेगा क्या, x into x plus one, तो ए से गुणा हो जाएगा। यहाँ यक्स स्क्वायर है तो इसमें यक्स स्क्वायर कैंसिल होगा, तो यहाँ से देखिए यक्स स्क्वायर कैंसिल होगा तो बचेगा यक्स प्लस वन, तो यक्स प्लस वन इस बी से गुणा हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा। और यहाँ देखिए यक्स इस, यक्स प्लस वन इसके नीचे है तो ए कैंसिल होगा तो बचेगा यक्स स्क्वायर, यक्स स्क्वायर से सी में गुणा होगा सी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से हमारा आया one equal to a into x into x plus one plus b into x plus one plus c x square. अब देखिए यक्स बराबर हम जीरो लेंगे, क्योंकि यहाँ देखिए यक्स स्क्वायर बराबर जीरो करेंगे तो यक्स बराबर जीरो, तो यक्स बराबर जीरो लेंगे तो इसी में रखेंगे इस वैल्यू में तो बी बराबर वन हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ x plus one equal to zero लेंगे तो यक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस वन, तो यक्स बराबर माइनस वन लेंगे इस मान इसमें, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा सी इक्वल टू वन, ठीक है। अब इसको ओपन करेंगे तो ओपन करेंगे तो वन इक्वल टू आ जाएगा a x square plus a x plus b x plus b plus c x square. इसको गुणा करके जब ओपन करेंगे तो यहाँ देखिए a x square plus c x square है, इसमें एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस सी, और यहाँ देखिए a x plus b x है तो इसमें कॉमन ले लेंगे एक्स तो आएगा ए प्लस बी और यहाँ प्लस बी।
अब दोनों साइड में एक्स स्क्वायर और एक्स का गुणांक का तुलना करेंगे दोनों साइड में, तो इसमें देखिए ए प्लस सी बराबर जीरो आ जाएगा और ए प्लस बी बराबर जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए हमारा ए प्लस बी बराबर जीरो है, तो यहाँ से बी का मान यहाँ से रखेंगे तो ए प्लस वन बराबर जीरो, तो ए बराबर क्या आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, रखेंगे, तो इसमें रखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड हमारा यही है Integration वन टू थ्री और one upon x square x plus one d x बराबर आ जाएगा integration of one two three a upon x into d x plus integration of one two three b upon x square d x plus c और integration one two three one upon x plus one d x. अब देखिए इतने का ए बराबर वन रखेंगे, माइनस वन रखेंगे तो यहाँ माइनस वन, इतने का इंटीग्रेट करेंगे लाग एक्स, लिमिट अप्लाई कर देंगे। फिर यहाँ बी इक्वल टू वन है तो वन हमने रखा है, इतने का इंटीग्रेट करेंगे तो minus one upon x limit apply कर देंगे। और यहाँ सी इक्वल टू यहाँ वन रखेंगे, इतने का इंटीग्रेट करेंगे लाग एक्स प्लस वन और लिमिट अप्लाई करेंगे वन टू थ्री। अब यहाँ से हम इसको लिमिट इसमें अप्लाई कर देंगे तो यहाँ minus log three minus log one हो जाएगा और इसमें लिमिट अप्लाई करेंगे तो minus one upon three plus one हो जाएगा और इसमें अप्लाई करेंगे log three plus one minus log one plus one, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमारा आ जाएगा minus log m minus log n बराबर क्या होता है लाग यम अपान एन, तो लाग थ्री अपान वन हो जाएगा प्लस इसको सॉल्व करेंगे तो ये टू अपान थ्री आएगा और लाग थ्री प्लस वन का मतलब लाग फोर और माइनस लाग टू, तो log four minus log two बराबर हो जाएगा लाग फोर अपान टू, तो टू से कैंसिल करेंगे तो यहाँ दो दूना चार हो जाएगा तो दो आएगा। अब देखिए इसको और सॉल्व करते हैं तो यहाँ से देखिए हमारा आ जाएगा, हम <clears throat> इसको क्या लिख देंगे log three to the power minus one हो जाएगा plus two upon three plus log two. अब देखें यहाँ टू अपान थ्री, यहाँ से लाग टू और यहाँ इसको यहाँ लिख लिख सकते हैं हम लाग वन अपान थ्री। अब देखिए यहाँ से two upon three log m plus log n बराबर क्या होता है लाग यम इंटू एन, तो log two into one upon three आ जाएगा, तो यहाँ आएगा हमारा two upon three log two upon three. यही हमारा क्या था राइट हैंड साइड। इस तरह से हमारा ये प्रूफ हुआ, हैंस प्रूफ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty six. Question number thirty six integration of minus one to one x to the power minus x to the power seventeen into cos to the power four x d x बराबर जीरो। अब देखिए माना हम आई बराबर इतना मान रहे हैं, तो आई बराबर हमारा इस तरह से इस टर्म में हो गया minus a to a f x, a हो गया एफ एक्स डी एक्स इस फॉर्म में हो गया। तो यहाँ से देखिए एफ एक्स बराबर हमारा आ जाएगा क्या, ये वाला एफ एक्स बराबर x to the power seventeen into cos to the power four x.
अब हम लेके चलेंगे यदि एफ माइनस एक्स बराबर हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पे एक्स जहाँ है वहाँ क्या लिख देंगे, x to the power minus x to the power seventeen और कास पावर फोर और माइनस एक्स हो जाएगा। तो चूंकि एक्स की पावर यहाँ पर विषम संख्या है तो ये हमारा माइनस देगा, तो माइनस एक्स की power seventeen into cos to the power four x, यानी ये हमारा आ गया बराबर माइनस एफ एक्स, अर्थात एफ एक्स एक क्या है, विषम फलन है। अब देखिए हमारा प्रॉपर्टी क्या है Integration का, कि इंटीग्रे integration of minus a to a f x d x बराबर ए वैल्यू जीरो होता है। कब, यदि एफ एक विषम फलन है, और विषम फलन कब होता है, जब एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर माइनस एफ एक्स हो। तो ए वाला हमारा क्या दे रहा है, एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर माइनस एफ एक्स दे रहा ना, तो it means हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो फंक्शन दिया है वह एक विषम फलन है। जब विषम फलन है तो it means हम कह सकते हैं कि integration of minus a to a x to the power seventeen into x to the power four cos to the power four x d x बराबर जीरो, यही हमारा राइट हैंड साइड है। हेंस प्रूफ, हम डायरेक्ट इसका मान जीरो रख दिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं Question no 38। यहाँ integration of zero to pi by four two tan cube x d x बराबर वन माइनस लाख टू। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारा यही है, ये लेके चलेंगे तो टू कांस्टेंट बाहर कर लिया हमने, और टेन क्यूब को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से लिख सकते हैं tan x into tan square x d x. अब देखें यहाँ पर हम फार्मूला यूज कर सकते हैं टेन स्क्वायर एक्स बराबर sec square x minus one d x, ठीक है। अब देखें यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारा आएगा two integration of zero to pi by four tan x into sec square x d x minus integration of zero to pi by four tan x d x. अब यहाँ से हम टेन एक्स बराबर टी मान रहे हैं तो यहाँ हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे सेक स्क्वायर एक्स से डी एक्स बराबर आ जाएगा क्या, डी टी। अब एक्स बराबर इसमें टेन एक्स में जीरो रखेंगे तो टी बराबर जीरो, और एक्स बराबर पाई बाई फोर रखेंगे टी बराबर क्या आएगा वन। तो यहाँ से देखिए हमारा लिमिट चेंज हो जाएगा, तो लिमिट आ जाएगा two integration of zero to one t d t और माइनस इतने का देखिए क्या हो जाएगा माइनस लाख कास एक्स, और लिमिट अप्लाई करेंगे zero to pi by four. तो यहाँ से हमारा आ जाएगा टू, इतने का Integration होगा t square by two, limit apply कर देंगे, और यहाँ से देखिए प्लस इसमें लिमिट अप्लाई करिए तो two log cos pi by four और माइनस लाग कास जीरो। अब देखिए यहाँ से ये लिमिट अप्लाई करेंगे two into one by two zero minus zero plus यहाँ two cos pi by four का मान वन अपान रूट टू और minus log one, log one का मान जीरो हो जाएगा यहाँ से, और टू टू कैंसिल होगा तो वन प्लस टू लाग और वन अपान रूट टू को हम लिख सकते हैं one upon two to the power one by two. अब यहाँ से हमारा आ जाएगा one plus one plus log one upon two to the power one upon two गुणे टू, तो टू टू कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ आएगा हमारा one plus log one by two. यही हमारा राइट हैंड साइड है, यही हमें प्रूव करना था, हैंस प्रूव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number forty two. Question number forty two है कि integration of cos two x upon sine x plus cos x का होल स्क्वायर डी एक्स। यहाँ देखिए कास टू एक्स बराबर हम लिख सकते हैं cos square x minus sine square x upon नीचे हमारा जो है वही का वही रहेगा। अब देखिए हम फार्मूला यूज करेंगे। फार्मूला क्या हमारा A square minus B square बराबर हम क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में और ए प्लस बी एक ब्रैकेट में ए लिख सकते हैं। तो यहाँ से देखिए हम लिख सकते हैं cos square x minus sine square x बराबर cos x plus sine x into cos x plus sorry minus sine x upon cos x plus sine x का होल स्क्वायर। तो यहाँ से ये दोनों कैंसिल हो जाएगा एक, तो एक cos x plus sine x बचेगा। तो यहाँ से देखिए हमारा बचा क्या, integration of cos x minus sine x और upon cos x plus sine x d x. अब देखिए नीचे वाले को हम टी मान रहे हैं, तो cos x plus sine x बराबर टी। ठीक है, तो cos x plus sine x बराबर टी, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, कास एक्स का क्या हो जाएगा माइनस साइन एक्स और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट क्या होगा कास एक्स हो जाएगा upon d t by d x. D x इसमें गुणा होगा तो cos x minus sine x d x बराबर डी टी। अब यहाँ पर अप्लाई कर देंगे तो यहाँ से हो जाएगा Integration ऑफ इतना बराबर है डी टी, तो डी टी बाई ए वाला टी है तो डी टी बाई टी। अब इसका इंटीग्रेट करेंगे तो लाग टी प्लस सी, तो यहाँ से हम टी की वैल्यू रख देंगे, तो टी की वैल्यू जो हमने ए माना था तो यहाँ पे रखेंगे log cos x plus sine x plus c, तो यही हमारा आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का, तो यही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स। ठीक है, थैंक यू।